तो वहीं रायपुर में दूसरे राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का मंच अब तैयार हो रहा है। इस दौरान गुरुवार से अगले तीन दिनों तक यहां आदिवासी संस्कृति का मेला लगाया जाएगा। महोत्सव का उद्घाटन सुबह 11 बजे से झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल करेंगे। शाम के प्रदर्शन में राज्यपाल अनुसुईया उइके मुख्य अतिथि होंगे और उद्घाटन सत्र की शुरुआत छत्तीसगढ़ सहित देश विदेश के आए कलाकारों के मार्च पास से होगी। इस दौरान अतिथि नेताओं के संबोधन के बाद साढ़े बारह से दो बजे तक नाइजीरिया, फिलिस्तीन, छत्तीसगढ़ और त्रिपुरा के नर्तक दल अपनी प्रस्तुति देंगे। इसके बाद सभी मेहमान आयोजन स्थल पर लगी प्रदर्शनी का उद्घाटन करेंगे और इसके बाद आदिवासी नृत्य महोत्सव की प्रतियोगिताएं शुरू होंगी। वहीं आपको बताते चलें कि दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर विवाह संस्कार विधा पर नृत्य प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। इसमें कर्मा नृत्य, मध्य प्रदेश का कर्मा, झारखंड का कोडिसी, जम्मू कश्मीर का गोजरी नृत्य, आंध्र प्रदेश का गुरिया बल्लू, असम का कार्बी तिवा और आंध्र प्रदेश का डिमसा, उड़ीसा का धप, तेलंगाना का कोमुयोको और मध्य प्रदेश का दंडार, ओडिशा का बोंडा और गुजरात का मेवासी नृत्य प्रस्तुत किया जाएगा। साथ ही आपको बताते चलें कि शाम को साढ़े छह से रात के साढ़े सात बजे तक पारंपरिक त्योहार और अनुष्ठान, फसल कटाई, कृषि और अन्य पारंपरिक विधाओं के नृत्यों की प्रतियोगिता, छत्तीसगढ़ का कर्मा नृत्य, उत्तराखंड का झींझी हन्ना और तेलंगाना का गुरसाड़ी डिमसा और झारखंड का उराव और गुजरात के सिद्धि गोमा नृत्य की प्रस्तुति होगी। इसी दौरान रात के आठ बजे से लेकर साढ़े नौ बजे तक विदेशों से आए लोक नृत्यक अपनी कला संस्कृति का प्रदर्शन करेंगे। राज्यपाल अनुसुईया उइके ने और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की मौजूदगी में यहां पर यह प्रदर्शन होगा। साथ में इसमें स्वाजीलैंड और उज्बेकिस्तान और माली के नेतृत्व दलों द्वारा प्रस्तुत की जाएगी। इस दौरान राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव के दूसरे दिन पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी मुख्य अतिथि होंगे। शाम आठ बजे इस सत्र की अध्यक्षता विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरण दास महंत करने वाले हैं। इसमें मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी शामिल होंगे। कहा जा रहा है कि समारोह का पुरस्कार वितरण 30 अक्टूबर को रात आठ बजे किया जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां आपको बता दें कि इंदौर की जानकी नगर की रहने वाली एक 27 साल की कृति कोठारी ने त्याग और संयम की राह पर चलने का फैसला लिया है। कृति ने MBA किया, पिता का बिजनेस और घर संभालने की जिम्मेदारी वो उठा रही हैं और इस दौरान अब कृति परिवार के अन्य सदस्यों को जिम्मेदारी सौंपकर दीक्षा ग्रहण करेंगी। बताते चलें कि पालीताना तीर्थ में आचार्य प्रणिप्रभा सागर ने कृति को दीक्षा जीवन में प्रवेश करने की अनुमति भी दे दी है। इसके बाद अब उनके परिवार में खुशी का माहौल है। हालांकि दीक्षा लेने की तारीख अभी तय नहीं की गई। तो वहीं आपको बता दें कि दीक्षा ग्रहण करने से पहले वो मंदिरों और गुरुदेवों के दर्शन करने जाएंगे, जिसकी तैयारी भी शुरू कर दी गई है। कृति का कहना है कि संसार में कर्म का बंधन है, आत्मा को परमात्मा बनाने के लिए संयम ही पहला कदम है। इंदौर के आईईएमएस से मार्केटिंग में MBA कर चुकी कृति सीए की तैयारी कर रही थी, मगर पिता महेंद्र कुमार कोठारी का 2012 में निधन हो गया। इस दौरान 18 साल की उम्र में ही पिता की सियागंज स्थित इलेक्ट्रिकल्स की दुकान संभालने लगी वो और उसके बाद कम उम्र में घर की ज़िम्मेदारी के साथ ही पढ़ाई भी की। कृति ने बताया कि पिता के जाने के बाद परिवार की ज़िम्मेदारी भी उनके कंधों पर आ गई और यही नहीं, बड़ी बहन श्रुति की शादी भी उन्होंने ही करवाई थी। और एमपी के राजगढ़ में साइबर ठगी का एक और मामला सामने आया है। यहाँ पर करीब छिहत्तर साल के रिटायर्ड शिक्षक को व्हाट्सएप पर लड़की ने कॉल किया और झांसे में ले लिया गया। उसने टीचर से अश्लील बातें करते हुए बाथरूम में जाकर एक वीडियो कॉल भी किया। बातों में फंसाकर उसने टीचर के साथ हरकत करते हुए एक वीडियो बना लिया। कुछ दिन बाद सोशल मीडिया पर जब ये वीडियो वायरल करने की धमकी देकर अलग अलग किश्त में तीन लाख पैंसठ हज़ार रुपए भी ठगे गए। इस दौरान पुलिस ने टीचर की शिकायत पर केस दर्ज कर लिया। साथ ही ठगी के शिकार टीचर विभिन्न ज्योतिष संस्था द्वारा सम्मानित और गोल्ड मेडलिस्ट हैं। बताते चलें कि राजगढ़ के वार्ड नंबर पांच में रहने वाले छिहत्तर साल के रिटायर्ड टीचर ने साइबर ठगी की शिकायत कोतवाली थाने में की है। उन्होंने ये भी बताया कि 14 अक्टूबर को सोशल मीडिया अकाउंट पर उन्हें रिक्वेस्ट आई थी, जिसे उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। तो वहीं 15 अक्टूबर को 1 नवंबर से दोपहर में कॉल आया। इस दौरान उधर किसी लड़की ने बात करना शुरू किया। कुछ देर बात करने के बाद उसने अश्लील बातें करना शुरू कर दिया। तो वहीं कुछ ही देर बाद फिर व्हाट्सएप नंबर पर कॉल किया गया। इस दौरान वीडियो कॉल पर भी लड़की मौजूद थी। लड़की कॉल के दौरान बाथरूम में पोज दे रही थी और इस दौरान इसके बाद रात को करीब 10 बजे से लेकर 11 बजे के बीच उसने फिर से वीडियो कॉल किया। कॉल कर उसने फिर से वही सब बातें दोहराना शुरू किया और कुछ अश्लील हरकतें करना भी शुरू कर दिया। उसने कहा कि मैंने आपका और मेरा ये वीडियो बना लिया है। 18 अक्टूबर को फिर से दूसरे नंबर से कॉल आया। कॉल करने वाले ने अपना नाम प्रमोद कुमार राठौर बताया। उसने कहा कि वो नोएडा क्राइम ब्रांच में एसपी है और उसने ये भी कहा कि आपका कोई अश्लील वीडियो सोशल मीडिया पर आ गया है, इसे हटवा दो। ये सुनकर शिक्षक घर पर आ गया और इसके बाद उसने कहा कि मुझे यूट्यूब वाला बोलकर कोई नंबर दिया गया और कहा कि इससे तत्काल बात करो। मैंने जब उस नंबर पर कॉल किया तो वो मुझे धमकाने लगे। उन्होंने तत्काल मुझसे एक लाख तीस हजार रुपए नीतीश कुमार एचडीएफसी बैंक खाते में डालने को कहा। इस पर मैंने फिर से रुपए जमा करवा दिए। बाद में मुझे ठगी का एहसास हुआ, जिसके बाद कोतवाली थाना पहुंचकर शिकायत दर्ज करवाई गई।